सो गाइस बिना अकाउंट नंबर का अपने एसबीआई बैंक अकाउंट का मिनी स्टेटमेंट कैसे निकालेंगे? यहाँ पर mini statement निकालने के लिए आप लोगों को अकाउंट नंबर की कोई भी ज़रूरत नहीं है। स्टेटमेंट निकालने का पूरा प्रोसेस आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो देखिए, बेसिकली mini statement निकालने के लिए तो आप लोग एसबीआई योनो से भी निकाल सकते हो, मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग से भी निकाल सकते हो, लेकिन बहुत सारे मेरे भाई लोग के पास मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग का यूजर आईडी पासवर्ड नहीं होता है, जिसकी वजह से वो लोग एसबीआई योनो के थ्रू mini statement नहीं निकाल पाते हैं। तो ऐसे में जो प्रोसेस है आप लोग को पूरा ऑथेंटिक प्रोसेस बताने वाला हूं। यहाँ पर आप लोग को अकाउंट नंबर की कोई भी जरूरत नहीं होगा, बस केवल एक मोबाइल नंबर की यहाँ पर जरूरत पड़ने वाला है। तो बेसिकली आप लोग एस बी आई योनो से भी निकाल सकते हो, लेकिन उसके लिए आप लोगों के पास इसका यूजर आईडी पासवर्ड होना चाहिए। लेकिन अगर आपके पास इसका यूजर आईडी पासवर्ड नहीं है तो आप लोग कैसे निकालोगे, आप लोग को चलिए मैं स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। तो देखिए, बेसिकली यहाँ पर मैं व्हाट्सएप के जरिए आप लोग को mini statement निकाल करके दिखाने वाला हूँ। देखिए एसबीआई का ये व्हाट्सएप बैंकिंग नंबर होता है, जो कि मैं आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर बाद में मैं आप लोग को बता दूंगा इस वीडियो में ही कि वो कौन सा नंबर है जिससे मैं मैसेज कर रहा हूँ यहाँ पर। तो देखिए एसबीआई का ये नंबर सेट करने के बाद सिंपली आप लोग को मैसेज में लिखना है हाय। जैसे आप लिख करके ये सर्च करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं कि दो ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, dear customer good evening, welcome to SBI WhatsApp banking services, take a look at our services. ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं कि यहाँ पर कौन कौन सी आप सर्विसेज का यूज कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एसबीआई के बहुत सारे ऐसे सर्विसेज हैं जिसका यूज आप कर सकते हैं, जैसे स्टेटमेंट सर्विस का है, e statement and interest certificate यहाँ से आप पा सकते हो। इसके अलावा आप लोग पेंशन स्लिप पा सकते हो और लोन प्रोडक्ट पा सकते हो। इसके अलावा भी बहुत सारे digital banking, NRI services, more service में जाकर के एटीएम जैसे सर्विसेज का आप लोग फायदा उठा सकते हो। ठीक है, लेकिन बेसिकली यहाँ पर हम लोग को mini statement निकालना है तो सिंपली गेट mini statement पर क्लिक करेंगे। अब देखते हैं कि क्या ही मैसेज हम लोग के सामने देखने के लिए मिलता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये सारा का सारा जो mini statement था मेरा, ये मिनी, mini statement आ चुका है। ग्यारह नौ दो हज़ार तेईस पर अभी ये मैसेज आया हुआ है। ठीक है, और अभी देख सकते हैं लिखा हुआ है available balance in account three eight nine account number है लास्ट में, और एट वन नाइन रुपीज़ मेरे अकाउंट में है। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि mini statement में यहाँ पर फाइव स्टेटमेंट यहाँ पर दिखाया जा रहा है, जिसमें आप लोग पाँच हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये का जो है क्रेडिट हुआ है अकाउंट में बाय ट्रांसफ़र, तीन सौ पंद्रह रुपया जो है क्रेडिट हुआ है बाय ट्रांसफ़र, और तीन छः हज़ार बानवे रुपया जो है डेबिट हुआ है बाय ट्रांसफ़र। ये सारा का सारा डिटेल आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ would you like to view more transactions, तो यहाँ पर यस करेंगे जब एक से ज़्यादा आप लोग देखना चाहेंगे तो। अब देखिए ये पहले का था जो है स्टेटमेंट, ठीक है, ये वाला पहले का स्टेटमेंट था, उसके बाद का स्टेटमेंट ये है। अब देख सकते हैं ग्यारह तारीख का, दस तारीख का, नौ तारीख का ये स्टेटमेंट है, ये नौ तारीख का, आठ तारीख का स्टेटमेंट है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि इस तरीके से दस स्टेटमेंट आप लोग बहुत ही आसानी से जो है यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये एक तरीके से बहुत ही बेहतरीन सर्विस है। इसमें आप लोग को अकाउंट नंबर की कोई भी ज़रूरत नहीं है, एक मोबाइल नंबर का ज़रूरत है। बेसिकली जिस भी मोबाइल नंबर का आप लोग यहाँ पर यूज करेंगे, ठीक है, वो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट में लिंक होना चाहिए, तभी आप लोग इस सर्विस का फ़ायदा उठा पाएंगे, अदरवाइज आप लोग नहीं उठा पाएंगे।
और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर और सर्विसेज के बारे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मोर सर्विस में जैसे आप जाएंगे तो यहाँ पर सेंड पर क्लिक करेंगे मोर सर्विसेज, ठीक है। तो यहाँ पर मोर सर्विसेज में आप देख सकते हैं कि यहाँ से अकाउंट ओपनिंग का काम कर सकते हैं, प्री अप्रूव्ड लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, बैंक हॉलीडे कैलेंडर देख सकते हैं, डाउनलोड बैंकिंग फॉर्म्स यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और डेबिट कार्ड यूजेज भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन-कौन से मतलब क्या-क्या यूज करें आप डेबिट कार्ड का, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत सारे ऐसे सर्विसेज हैं जिसे आप लोग यूज कर सकते हैं। तो I hope इस वीडियो से आप लोग को हेल्प मिला होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।